The summer of the beautiful white horse. Title से इतना तो तुम समझ गए होगे कि ये स्टोरी एक beautiful white horse के बारे में है, यानी कि सुंदर सफ़ेद घोड़े के बारे में, बट summer का मतलब। तो राइटर विलियम सेरियन यहाँ पर बताने वाले हैं एक इंसिडेंट एक white horse के बारे में जो गर्मी के टाइम में हुआ था, summer में हुआ था, जब वो काफ़ी छोटे थे। वो थे नौ साल के, लोग उन्हें बुलाते थे अरम। तो नौ साल का अरम और उसका कज़न मुराद जो कि था तेरह साल का, ये दोनों हैं स्टोरी के मेन हीरोज और दोनों के दोनों बिलोंग करते हैं अर्मेनिया से। अर्मेनिया एक छोटी सी कंट्री है यूरोप में, जहाँ के लोग काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं अपनी ऑनेस्टी और ट्रस्ट के लिए, यानी कि अपनी ईमानदारी और विश्वास के लिए। क्या ये दोनों लीड हीरो यही ईमानदारी और विश्वास मेंटेन कर पाते हैं? आओ देखते हैं स्टोरी में, animation के साथ मूवी की तरह देखेंगे। फिर डिस्क्रिप्शन में चले जाना जहां तुम्हें मिल जाएंगे सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का PDF और एमसीक्यूज भी। पॉपकॉर्न खाओगी? One day back there in the good old days when I was nine. तो भाई बताया ना, राइटर जब राइटर नौ साल के थे तब की बात है ये। And the world was full of every imaginable kind of magnificence. अब जब हम बच्चे होते हैं तो हमारे लिए दुनिया कैसी होती है? वो हर तरीके की मैग्निफिसेंस से भरी हुई होती है, यानी कि कुछ भी चमत्कार हो सकता है। जब हम बच्चे होते हैं हम ऐसा ही सोचते हैं, ऐसा ही इमेजिन करते हैं। And the life was still a delightful and mysterious dream. जब ज़िंदगी उस समय पे क्या होती है? डिलाइटफुल और मिस्टीरियस ड्रीम होती है, एक सपने जैसी होती है। My cousin Murad who was considered crazy by everybody who knew him except me. अब मुराद यानी कि अपने कज़न के बारे में बताते हैं, वो सबके द्वारा, सबके द्वारा कैसा सोचा था कि वो बहुत क्रेजी टाइप का है, बहुत ज़्यादा पागल टाइप का बच्चा है। किसे छोड़कर? उसे छोड़कर, हमारे राइटर को छोड़ के। तो होता क्या है कि यही मुराद जो उनका कज़न रहता है वो सुबह के चार बजे आ जाता है उनके घर के बाहर, उनकी विंडो पे टैप करता है और उन्हें उठाता है कि अरम उठो, अरम ही सेड, अरम कह के उसे बुलाता है राइटर को। और राइटर जो होता है I jumped out of bed and looked out of the window, jump करता है और जाके देखता है विंडो से। तो वो जो देखता है यार उस पर वो बिलीव नहीं कर पाता है। नहीं नहीं, राइटर की गर्लफ्रेंड नहीं आ गई थी। वो क्या देखता है कि उसका कज़न मुराद किस पर बैठ के आया है? एक beautiful white horse पे। My cousin Murad was sitting on a beautiful white horse. I stuck my head out of the window and rubbed my eyes. वो विंडो के बाहर अपनी मुंडी निकालता है और अपनी आंखें मलने लग जाता है, जैसे कि उसे यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये कहीं सपना तो नहीं है। तो वहाँ उसका कज़न कहता है yes he said in Armenian. Armenia के लोग हैं तो अर्मेनियन भाषा बोलते हैं। It's a horse, you are not dreaming, कि तुम सपना नहीं देख रहे हो, ये एक horse है और जल्दी से आ जाओ अगर तुम्हें इसकी राइड लेनी है। और राइटर को हमारे कुछ भी बिलीव ही नहीं हो रहा था, क्योंकि राइटर की सबसे पहली memories, my earliest memories had been memories of horses. Writer की सबसे पहली मेमोरीज यानी कि सबसे पहली याद, जब भी हम बड़े होते हैं तो बचपन की सबसे पहली याद जो होती है वो हमारे राइटर की थी हॉर्सेस, सिर्फ और सिर्फ घोड़े। And my first longings had been longings to ride. और उनकी सबसे पहली इच्छा लाइफ की यही थी कि वो horse राइड एक बार कर पाएँ। और दूसरा रीज़न क्यों यकीन नहीं हो रहा था, in this second place we were poor.
तो ये जो लोग थे ये काफ़ी ज़्यादा गरीब थे, तो इसे यकीन नहीं हो रहा था कि कैसे इसके पास ये घोड़ा आ गया जब हमारे पास कोई पैसा ही नहीं है। We had no money. Our whole tribe was poverty stricken. हमारी पूरी ट्राइब यानी कि पूरी की पूरी जात हमारी पुअर्टी स्ट्रिकन है, गरीब है काफ़ी। Every branch of the Garoghlanian family was living in the most amazing and comical poverty in the world. Garoghlanian क्या है? गैरोग्लेनिया नाम था उस ट्राइब का जिस ट्राइब से लोग बिलोंग करते थे। तो गैरोग्लेन फैमिली यानी कि उस ट्राइब की हर फैमिली काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग और कॉमिकल यानी कि मजाक वाली पुअर्टी में जी रही थी। अब इस line का मतलब क्या है? The most amazing and comical poverty in the world, इसका मतलब आगे वाली line में है, nobody could understand where we ever got money enough to keep us with food in our bellies, not even the old man of the family. यानी कि कोई भी नहीं समझ पाता था कि कैसे हम मैनेज करके पैसा ला पाते हैं कि हम अपने पेट में खाना ला सकें। तो कोई भी जान नहीं पाता था कि कैसे पैसे का जुगाड़ हो रहा था, ना ही घर के बड़े जान पाते थे। और आगे लिखा है कि हम सब के सब काफ़ी ज़्यादा फेमस थे अपनी ऑनेस्टी को लेके, ईमानदारी को लेके, तो चोरी तो वो बिल्कुल करते ही नहीं थे। यही लिखा है आगे line में कि we were proud first, honest next, and after that we believed in right and wrong. None of us would take advantage of anybody in the world, let alone steal. We were proud first, वो सब प्राउड थे इस बात पे पहले। सेकंड चीज़ कि वो सब ऑनेस्ट थे, ईमानदार थे, और उसके बाद वो कुछ सोचते थे कि क्या सही है क्या गलत है। यानी कि वो पहले प्राउड थे खुद पे, वो ईमानदार थे, उसके बाद ही सोचते थे क्या सही क्या गलत। और कोई इनकी पूरे ट्राइब का कोई भी आदमी किसी का एडवांटेज या किसी का यूज़ नहीं करता था पूरे वर्ल्ड में, और चोरी तो बहुत दूर की बात है, लेट अलोन स्टील। फिर आगे ये सब कुछ सोचने और बताने के बाद राइटर सामने आ जाता है अपने इंसिडेंट पे कि उससे सामने दिख रहा था horse. Even though I could smell it so lovely, even though I could hear it breathing so exciting, I couldn't believe the horse had anything to do with my cousin. वो देख रहा था अपने सामने horse, स्मेल कर पा रहा था horse को, horse की ब्रीथ, horse की सांस सुन पा रहा था, वो सब कुछ एक्साइटिंग था उसके लिए। फिर भी वो बिलीव नहीं कर पा रहा था कि मेरे कज़न मुराद के पास कहाँ से ये horse आया। और वो जानते थे कि मेरे कज़न ने ये horse खरीदा नहीं है क्योंकि पैसे ऑफकोर्स हैं नहीं, और ये भी वो जानते थे कि उसने ये चोरी नहीं किया है। और आगे वो कहते हैं कि दोनों के अंदर एक पीएस स्टिलनेस और ह्यूमर था एक दूसरे को देखते वक्त। पीएस का मतलब होता है सेकर्ड। एक स्टिलनेस थी जो दोनों को दिखा रही थी कि हाँ दोनों जानते हैं कि हाँ गलत काम करके नहीं लाए, और एक ह्यूमर था, एक खुशी थी कि हाँ अब हम इसे राइड करने जा रहे हैं। तो राइटर कहता है, Murad where did you steal this horse, तुमने कहाँ से चुरा के लाया है? Leap out of the window, वो कहता है विंडो के बाहर आओ पहले अगर तुम्हें राइड करनी है। इट वॉज ट्रू देन. अब जब वो पूछता है कि तुमने कहाँ चुराया है, तो वो हाँ या ना बोलकर बोलता है कि तुम विंडो के बाहर आओ अगर तुम्हें राइड करनी है। तो वो समझ जाता है हमारा writer, it was true then he had stolen the horse, कि उसने horse चुरा के ही लाया है। There was no question about it, he had came to invite me to ride not as I choose, कि उसने चुरा तो लिया है, अब वो उसको पूछने आया है इन्विटेशन देने की तुम्हें राइड करना है तो आओ, नहीं तो नहीं। Well, it seemed to me stealing a horse for a ride was not the same thing as stealing something else such as money.
अब यार देखो, जब हम गलत काम कर लेते हैं तो उसकी explaination देने लग जाते हैं, क्योंकि हमारी खुद की अगर उससे अटैचमेंट अटैच्ड हो। जैसे कि यहाँ पर हमारे राइटर को भी पसंद है बचपन से हॉर्सेस, बचपन से हॉर्स राइड करने की इच्छा थी, तो हॉर्स राइड करने का मन पिघल रहा था, तो उसी में वो, वो explaination देते हैं कि अब यार horse चुराना बस एक राइड के लिए स्टीलिंग नहीं कहलाएगी, जैसे कि पैसे चुराना। यही explaination देकर वो चले जाते हैं। I jump down to yard from the window and leap down to the horse behind my cousin Murad. जाते हैं, खिड़की से कूद जाते हैं और पीछे बैठ जाते हैं अपने कजन मुराद के horse के ऊपर। तो दोनों के दोनों लीड हीरो सवार हो चुके हैं अब horse पे। That year we lived at the edge of town on Walnut Avenue. अब वॉलनट एवेन्यू, एवेन्यू का मतलब होता है स्ट्रीट, समझ लो, line समझ लो। तो वो कैसी रोड पे रहते थे जहाँ पे ढेर सारे वॉलनट यानी कि अखरोट के पेड़ थे। बिहाइंड our house, उनकी घर के पीछे क्या था, वॉज the country. Country यानी कि होता है गांव, गांव का पूरा इलाका था। वहाँ पे वाइन यार्ड्स थे यानी कि अंगूर के पेड़, ऑर्चर्ड्स थे, इरिगेशन डिचेस थे और कंट्री रोड्स यानी कि गांव की सड़कें, कच्ची सड़कें थीं। In less than three minutes we were on Olive Avenue. अब तीन मिनट के अंदर ही घोड़े पे बैठते ही तीन मिनट के अंदर ही वो पहुंच जाते हैं ऑलिव एवेन्यू। ऑलिव भी एक पेड़ होता है, तुम जानते ही हो। तो ऑलिव की जो पेड़ के स्ट्रीट थी, एवेन्यू यानी कि स्ट्रीट, वहां पर उस रोड पे पहुंच चुके थे। और वहां पहुंचने के बाद and then the horse began to trot. Trot का मतलब होता है जैसे घोड़े चलते हैं ना, डायगनली पैर उछाल उछाल के, टपक टपक टपक, बिल्कुल वैसे ही घोड़ा चलने लग गया था काफी स्पीड में। The air was new and lovely to breathe. काफी मजा आ रहा था क्योंकि दोनों की बचपन की इच्छा पूरी हुई थी, खासकर हमारे राइटर की। My cousin Murad, who has considered one of the craziest members of our family, began to sing. अब my cousin मुराद, पहले बताया था इन्होंने कि मुराद को सबके सब क्या समझते थे, काफ़ी क्रेजिएस्ट मेंबर यानी कि काफ़ी पागल टाइप का मेंबर समझते थे अपनी फैमिली का। अब वो क्या करने लग गया था, वो horse पे ही गाना गाने लग गया था। आगे लिखा है I mean he began to roar. अब गाना गाना नहीं, उसका मतलब राइटर का मतलब था कि वो दहाड़ने लग गया था क्योंकि वो इतनी तेज तेज से गाना गा रहा था। अब आगे एक चीज़ एक्सप्लेन की गई है जो तुम सब जानते हो यार, हम सबके फादर मदर की क्वालिटीज़ हमारे अंदर होती हैं, बट इस ट्राइब में थोड़ी सी क्या अलग थी कि इस ट्राइब में फादर मदर के साथ साथ तो ट्राइब के जो अलग अलग मेंबर्स हैं, ट्राइब के जो बड़े लोग हैं, उनकी भी क्वालिटीज़ बच्चों में आ जाती थी।
तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं।
थी। वही लिखा है every family has a crazy streak in it somewhere. Her family में क्रेजी स्ट्रीक, एक क्रेजी क्वालिटी होती है। And my cousin Murad was considered the natural descendant of the crazy streak in our tribe. तो मुराद जो था उसे क्या समझते थे लोग, डिसेंडेंट यानी कि बेटा समझते थे किसका, एक और क्रेजी आदमी का जो उनके ट्राइब का था, जिसका नाम था अंकल खोशरोव। याद रखना, अंकल खोशरोव ये काफी बौखलाया हुआ सा आदमी था, क्योंकि ये करता क्या था इसके बारे में देखते हैं। An enormous man with a powerful head of black hair and the largest mustache in the San Joaquin Valley. अब इस पूरी की पूरी वैली यानी कि पूरी की पूरी घाटी में जो कैलिफोर्निया में थी, उस पूरी वैली का सबसे ज़्यादा डरावना दिखने वाला एक बड़ा सा आदमी जिसकी सबसे बड़ी माउस्टेज थी, यानी कि मूछ थी, वो था, जो टेम्पर में, in temper so irritable, temper यानी कि नेचर में काफ़ी इरिटेबल था, यानी कि जल्दी से वो इरिटेट हो जाता था। तो कुछ भी अगर तुम उससे बताओ या कुछ भी उसके सामने दो लोग अगर बात भी कर रहे हैं तो वो उन लोग को रोक देता था। He stopped anyone from talking by roaring, दहाड़ के रोक देता था। और वो क्या कहता था? It is no harm, pay no attention to it. इस line का मतलब होता है कि अगर कोई चीज़ से कुछ हार्म नहीं हो रहा तो उस पर ध्यान मत दो, कि don't waste your time until it's not harming. अगर कोई चीज़ नुकसान नहीं पहुंचा रही तो उस पर टाइम वेस्ट मत करो। तो वही चिल्ला जाता था, it is no harm, pay no attention to it. और ये इतना बौखलाया हुआ आदमी था कि एक बार ये अपनी जो लंबी लंबी मूछें उसे सेट करवा रहा होता है अपनी बियर्ड कहाँ पे, एक बार्बर के शॉप पे। और इसका खुद का बेटा जिसका नाम क्या था, Arak, running eight blocks to the barber shop where his father was having this moustache trim to tell him their house was on fire. वो एट ब्लॉक्स दूर से दौड़ता हुआ आके उसे बताता है बार्बर की शॉप पे कि पापा पापा हमारे घर में आग लग चुकी है। तो भी ये पागल बौखलाया सा आदमी क्या कहता है उससे कि it is no harm, pay no attention to it. फिर बार्बर जो बाल काट रहा है वो भी कहता है अरे बट तुम्हारा बेटा खुद कह रहा है कि घर में आग लगी हुई है। तो फिर कहता है so Khosrov roared, enough, it is no harm I say. तो कहता है इससे कोई नुकसान नहीं होगा, मैंने कहा। अब नुकसान तो घर जाने के बाद ही मालूम पड़ा होगा। फिर आगे बताया है कि जो कज़न रहता है मुराद, उसको लोग इसी से कंपेयर करते हैं कि ये तो इसी का बेटा लगता है, क्योंकि ये ऐसा ही टाइप का आदमी था। वो भी बहुत खुश दिल था, पागल टाइप का था मुराद। बट मुराद के असली फादर कौन थे, नाम याद रखना, जोराब, जो कि काफ़ी ज़्यादा पीसफुल, प्रैक्टिकल और काफ़ी समझदार टाइप के आदमी थे। बट आगे लिखा है, a man could be the father of his son's flesh but that did not mean that he was also the father of his spirit. इस line का मतलब समझो, a man could be the father of his son's flesh. अब जो फादर है वो अपने बेटे की बॉडी का फिजिकली फादर हो सकता है, बट जो उसकी स्पिरिट है, जो उसकी आत्मा है, वो ऐसा जरूरी नहीं कि उसके फादर से मैच करे। जैसे कि यहाँ पे मुराद के फादर जो ज़ुराब हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल आदमी थे, काफ़ी शांत टाइप के थे, बट हमारा उनका जो सन था कौन, मुराद, वो बिल्कुल अलग टाइप का था। वो कैसा था, उसका कंपैरिजन होता था अंकल खोशरोव से। We rode and my cousin Murad sang. अब यही होता रहता है, वो घोड़े पे चल रहे होते हैं और उसका कज़न मुराद गाने गा रहा होता है और घोड़ा चलता रहता है काफ़ी लंबा, और मुराद कहता है राइटर से कि अब तुम नीचे उतर जाओ, मुझे अकेले राइड करना है। तो राइटर हमारे कहते हैं कि फिर क्या तुम मुझे भी अकेले राइड करने दोगे? तो मुराद रिप्लाई करता है कि that is up to the horse, my cousin said, get down. That is up to the horse का मतलब कि वो तो horse पे डिपेंड करेगा कि क्या horse तुम्हें अलाउ करेगा अकेले राइड करने को। The horse will let me ride. Writer reply करता है कि अरे horse मुझे राइड करने देगा। तो वो कहता है we shall see, he said, don't forget that I have a way with horse. इस line का मतलब क्या है, don't forget that I have a way with horse.
यानी कि जो मुराद था उसके पास एक तरीका था horse को हैंडल करने का जो शायद हमारे राइटर के पास ना हो। तो वो कहते हैं well I said any way you have with a horse I have also. तो कहता है जैसे तुम्हारे पास एक तरीका है मेरे पास भी है, बट अभी चलो मैं उतर जाता हूँ, फिर तुम मुझे भी देना। तो वो उतर जाते हैं और उसका कज़न मुराद बैठता है हमारे horse पे और शाउटेड वजीरे रन, यानी कि वो उस घोड़े को वजीरे कह के बुलाता है और फिर घोड़ा बिल्कुल से अपने हिंडलेग्स पे खड़ा हो जाता है, यानी कि आगे वाले पैर उठा देता है और जैसे घोड़े आवाज़ निकालते हैं वैसी आवाज़ निकालता है और दौड़ने लग जाता है। तो जो कज़न मुराद रहता है उसका, वो घोड़े को दौड़ाते हुए ले जाता है ड्राई ग्रास के फील्ड में, फिर एक इरिगेशन डिच में, और इरिगेशन डिच को क्रॉस करते हुए आता है पाँच मिनट के बाद और पूरा गीला हो जाता है, क्योंकि इरिगेशन डिच का मतलब जो गड्ढा हो जहाँ पर खूब पानी भरा हो, तो जब घोड़ा चल रहा है तो पानी का छिट्टा ऊपर आता है जिससे कज़न पूरा गीला हो जाता है मुराद। फिर उसके बाद अब चांस आता है हमारे राइटर का। तो राइटर को उतना अच्छा मैनेज करना नहीं आता था घोड़ा, तो जब राइटर बैठता है घोड़े पे तो घोड़ा पहले तो उसी ड्राई ग्रास में जाता है फील्ड में, बट फील्ड से वो इरिगेशन डिच में यानी कि उस गड्ढे में ना जा करके चला जाता है वाइन यार्ड में। किसके वाइन यार्ड में? डिक्रान हेलेबियन के। और वहाँ पर वो सारी की सारी वाइन्स पे यानी कि सारे अंगूर के पेड़ों पे उछलने लग जाता है, कूदने लग जाता है और सात वाइन्स को वो कुचल देता है जिससे पहले कि वो गिरा देता है हमारे राइटर को। सात वाइन्स यानी कि सात पेड़ पे वो उछलने के बाद हमारे राइटर को गिरा देता है। देन इट कंटिन्यूड रनिंग, और वो भागने लग जाता है और इतना भागता है, इतना भागता है कि अब उन दोनों को वो घोड़ा दिख नहीं रहा होता है, यानी कि घोड़ा उनसे मिस हो जाता है। तो वो मुराद आकर कहता है कि चलो तुम इस साइड जाओ और मैं दूसरी साइड जाता हूँ और दोनों चल के ढूंढते हैं। और आधे घंटे के बाद मुराद ही उस घोड़े को ढूंढ के लेके आ पाता है। और ये सब होते होते, याद करो ये लोग कब निकले थे अपने घर से, सुबह के चार बजे से ही। तो इतनी देर ये सब करते करते सूरज अब ऊपर आ चुका था लगभग और रोशनी हो चुकी थी। तो वो लोग डरते हैं कि अगर अब ऐसा कुछ करेंगे, हम इसे ले जाएंगे वापस, तो सबके सब हमें देख लेंगे हमारे आसपास के लोग। तो मुराद हमारे राइटर से ऐसे कहता है कि we'll either take him back or hide him until tomorrow morning. तो या कि हम इसे ले जाएं वापस, बट वापस ले जाने में लोग देख लेते, या फिर हम क्या करें कि इसे हाइड कहीं छुपा देते हैं, कल जब सुबह होगी, एकदम सुबह के टाइम पे जब अंधेरा रहता है हल्का हल्का, तो ही ले जाकर हम इसे वापस वहां पर रख देंगे जहां से वो लाया था। अब ही डिडंट साउंड वरीड। अब वो जो ऐसा बोलता है मुराद, तो इस पूरे के पूरे सेंटेंस में वो वरीड, परेशान नहीं दिख रहा था, बल्कि कंफर्म्ड दिख रहा था। और I knew he had hide him and not take him back, क्योंकि राइटर हमारा जानता था कि अब इसे छुपाएगा ही, वापस नहीं ले जाएगा किसी भी तरीके पे, क्योंकि वहां पर लोग देख लेंगे। अब वो पूछता है कि तुम इसे कहाँ हाइड करोगे, तो वो कहता है कि मेरे पास एक जगह है। अब हमारा राइटर पूछता है कि how long did you steal the horse I said, यानी कि वो समझ जाता है कि जब उसके पास जगह भी है, सब कुछ जानता है, तो यानी कि बहुत पहले से इसने horse चुरा रखा है। तो वो एक्सेप्ट नहीं करता है कि उसने चुराया है। फिर वो कहता है अच्छा चलो चुराया नहीं, ये बता दो कि कितने दिनों से तुम इस तरह इस horse को डेली मॉर्निंग राइड कर रहे हो। तो मुराद रिप्लाई करता है कि नहीं नहीं, इस मॉर्निंग के पहले कभी भी नहीं, ये फर्स्ट मॉर्निंग है। तो अब वो कहता है are you telling the truth I said. Writer हमारा कहता है क्या तुम ये सच बोल रहे हो? तो वो कहता है ऑफ कोर्स नॉट, कि मैं सच नहीं बोल रहा हूँ, बट कोई भी अगर ये जानता है, पूछता है, तो हमें यही कहना है और वरना हम लायर्स प्रूफ हो जाएंगे। हमारी ट्राइब में ये फेमस है कि हम सच बोलते हैं और ऑनेस्टी से रहते हैं, वो बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो वो भी कह देता है राइटर कि ठीक है। He walked the horse quietly to the barn of a deserted vineyard which at one time had been the pride of a farmer named Fitvision. अब एक फार्मर थे फिटविजन जिनका वो बार्न था बहुत पहले, बट अब वो एक डेजर्टेड वाइनयार्ड था, यानी कि पूरी तरफ रेत थी, कुछ कुछ वाइनयार्ड्स थे और बीच में था वो बार्न। बार्न यानी कि जो घोड़े या फिर अलग जानवरों को रखने की जो जगह होती है, जो प्लेस रहती है, तो वहीं पर ले जाकर उसे बांध देते हैं और वहाँ पर खाने के लिए ओट्स और ड्राई अल्फाल्फा रहते हैं जो वो खा सकता था घोड़ा। It wasn't easy he said to get the horse to behave so nicely. अब वो बताता है उससे कि इतना आसान नहीं था horse को इतने ईजिली बिहेव करवाना, पहले वो काफ़ी जंगली horse था, मैंने उसे काफ़ी सही तरीके से ट्रेन किया, समझाया। तो वो कहता है तुम इसे कैसे करते हो? तो कहता है अभी तुम एक छोटे बच्चे हो, you are still a small boy he said, when you get up to thirteen you will know how to do it. जब तुम बड़े हो जाओगे मेरे जितने तेरह साल के हो जाओगे तब तुम ये चीज़ें समझ जाओगे। तो वो घर चलाता है मुराद, और ये भी घर जाता है, अपने घर जाता है, एक अच्छा ब्रेकफास्ट खाता है और शाम के टाइम पे उसके घर आते हैं कौन? वही बौखलाए हुए uncle, uncle Khosrov came to our house for coffee and cigarette. चले आए दूसरे के घर। He sat in the parlour sipping and smoking and remembering the old country. आते हैं, अय्याशी करते हैं और याद करते हैं अपने पुराने दिन जब वो ओल्ड कंट्री यानी कि गांव में रहा करते थे। और फिर एक अनदर विजिटर अराइव्ड, एक अलग आदमी आता है जिसका नाम रहता है फार्मर, एक रहता है वो नाम रहता है जॉन बायरो, जो कहाँ से था? सीरिया से था, बगल की कंट्री से था। अब वो लोनलीनेस में रहता था काफ़ी, तो उसने अर्मेनियन भाषा सीख ली थी कि वो यहाँ के लोगों से भी बात कर पाए। उनकी मदर, राइटर की मदर लाती हैं उनके लिए कॉफ़ी और टोबैको, तो वो उठाता है, सिगरेट रोल करता है और पीने लग जाता है, स्मोक करता है और कहता है my white horse which has stolen last month is still gone, I can not understand it. कि मेरा एक सफ़ेद घोड़ा था जो पिछले मंथ चोरी हो गया और मैं अभी तक समझ नहीं पा रहा हूँ कि वो कहाँ गया। तो उसके अंकल खुशरो रहते हैं बड़े बौखल, वो उस पर भी गुस्सा आ जाते हैं, कहते हैं
मेरा नाम है बुल्ला, रखता हूं खुला।
शांत रहो, क्या एक घोड़े को लेकर रोना है? तो वो कहता है कि अब तुम्हारे लिए एक छोटी बात होगी, तुम एक शहर के आदमी हो, बट मैं उसी घोड़े से अपना सरी चलाता था, यानी कि जो वो सर्रे मतलब कि होता है जो घोड़ा गाड़ी होती है काट, वो चलाता था। तो वो कहता है pay no attention to it my uncle Khusro roared. उसके अंकल कहते हैं उस पर ध्यान मत दो, उस पर ध्यान मत दो। फिर वो कहता है कि अरे मैं दस माइल्स, टेन माइल्स चल कर आया हूँ यहाँ पे, तो you have legs my uncle shouted. उसके खुशरो अंकल कहते हैं कि अरे तुम्हारे पास पैर भी तो हैं। कहता है अरे मेरे पैर दर्द होने लग जाते हैं। कहता है pay no attention to it, उस पर ध्यान मत दो। अंकल खुशरो अपनी बौखलगिरी चालू रखते हैं। वो फिर कहता है कि वो घोड़ा मुझे सिक्सटी डॉलर्स का था। तो अंकल खुशरो क्या कहते हैं, आई स्प्लिट ऑन मनी, यानी कि मैं पैसे पे थूकता हूँ। तो अब इतना बहस सुनकर वो गुस्से में उड़ जाता है और डोर से स्लैमिंग the screen door, जो दो डोर लगे होते हैं ना कुछ कुछ घरों में, तो वो एक डोर पीटते हुए घर से निकल जाता है, भाग जाता है। अब उसकी मदर एक्सप्लेन करती हैं हमारे राइटर को कि ये काफ़ी अच्छे दिल के आदमी हैं, बस वो ऐसा इसलिए बिहेव कर रहे हैं क्योंकि वो होमसिक हैं, अपने घर से काफ़ी दूर आ चुके हैं और वो काफ़ी ज़्यादा बड़े आदमी थे पहले, बट अब उनका horse चोरी हो गया है। आगे ये सब सुनते हुए हमारा राइटर समझ जाता है कि उनका मुराद तो इसी का घोड़ा मार के लाया है। दौड़ के जाता है उसके अपने कज़न मुराद के घर और वहाँ पर देखता है कि मुराद एक पीच ट्री के नीचे बैठा है और एक चिड़िया यंग रॉबिन, एक चिड़िया का नाम है यंग रॉबिन, जो उड़ नहीं पा रही थी, जिसका विंग टूट गया था, उसकी हेल्प कर रहा होता है। तो वो उससे कहता है मुराद से कि फार्मर जॉन बायरो हमारे यहाँ आए थे और उनका horse गायब है, उन्हें उनका horse वापस चाहिए, तुमने उनका horse एक मंथ से रख रखा है, तो चलो मुझे प्रॉमिस करो कि उनका horse तब तक वापस नहीं करोगे जब तक मैं horse राइडिंग अच्छे से सीख नहीं जाता हूँ। तो वो बोलता है मुराद उसको कि अरे अभी तुम्हें एक साल लगेगा पूरा horse राइडिंग सीखने में, तो हम एक साल तक रखेंगे क्या? तो वो कहता है कि हाँ। तो वो कहता है नहीं नहीं, मैक्सिमम हम इसे छः महीने तक रख सकते हैं, वरना हम जिस ट्राइब से बिलोंग करते हैं वो उसमें वो चोरी कहला जाएगा। तो अगली मॉर्निंग दोनों के दोनों जाते हैं और दो वीक्स तक इस तरह रोज़ वो लोग जाते हैं horse राइडिंग करने। मुराद तो जानता ही था तो वो अच्छे से कर लेता था, बट जब जब बारी आती थी राइडर की, राइटर की, तो वो राइडर तो थे नहीं बेचारे, सीख तो पाए नहीं थे। तो हर बार यही होता था कि वो इधर उधर ग्रेप वाइन्स पे कूद के, स्मॉल ट्रीज पे कूद के, उनको गिरा के भाग जाता था कहीं और दूर। एक दिन, one morning on the way to Fitzvincent's deserted vineyard, we ran into the farmer John Byro who was on his way to town. अब वो जो वहाँ पर डिजर्टेड वाइनयार्ड था जहाँ पर वो लोग बांधते थे घोड़े को ले जाकर, उधरी साइड जा रहे होते हैं, रास्ते में मिल जाता है वही फार्मर जॉन बायरो, तो ऑफकोर्स अपना घोड़ा पहचान लेगा। बट हमारा मुराद यानी कि जो कज़न रहता है राइटर का, वो घबराता नहीं है, वो कहता है कि don't worry, I have a way with farmers, यानी कि फार्मर से बात करने का भी मेरे पास एक तरीका है। और जाके उस फार्मर से गुड मॉर्निंग करता है। तो जो फार्मर रहता है वो काफ़ी ध्यान से देखने लग जाता है घोड़े को, घोड़े को हर साइड से देखता है। फिर कहता है good morning son of my friends, कि मेरे दोस्त के बेटों good morning, what is the name of your horse, इस घोड़े का नाम क्या है? तो वो रिप्लाई करता है my heart, मेरा दिल, ये नाम रखा है मैंने। अ लवली नेम, फार्मर कहता है काफ़ी अच्छा नेम है। और कहता है आगे I could swear it is the horse that was stolen from me many weeks ago, may I look into his mouth. कहता है कि मैं कसम खा के कह सकता हूँ कि ये वही घोड़ा है जो मुझसे चोरी हुआ था कुछ वीक्स पहले, क्या मैं इसके माउथ के अंदर देख सकता हूँ? तो कहता है ऑफकोर्स देख लीजिए। फिर वो देखता है तो कहता है टूथ फॉर तीथ, यानी कि एग्जैक्टली वही सेम तीथ है इस घोड़े के जैसे मेरे घोड़े के थे। फिर वो आगे ये भी कहता है I would swear it is my horse if I didn't know your parents.
वो कसम खा के कहता कि यही मेरे घोड़े हैं, अगर वो तुम्हारे पेरेंट्स को ना जानता। क्यों कहता है? क्योंकि वो जान रहा है कि तुम्हारी फैमिली के लोग चोरी नहीं करेंगे। The fame of your family for honesty is well known to me, yet the horse is twin of my horse. तो अब इतना ज़्यादा ऑनेस्टी के लिए लोग फेमस थे कि वो अपना घोड़े को कह देता है कि ये मेरा घोड़ा नहीं बल्कि ट्विन है, उसी का जुड़वा घोड़ा है। A suspicious man would believe his eyes instead of his heart. और वो ये भी line कहता है कि अ सस्पिशियस मैन, सस्पिशियस यानी कि शक करने वाला, कोई शक करने वाला आदमी होता तो वो अपनी आंखों पे विश्वास करता, दिल पे नहीं, जबकि वो दिल पर विश्वास कर रहा था कि ये लोग अच्छे लोग हैं। तो फिर कहता है good day my young friends, कह के वो चला जाता है। अब उसके बाद क्या होता है, ये सब सुन के शायद दोनों मेन हीरोज में आ जाती है थोड़ी थोड़ी सी गिल्ट, और वो दोनों अगले ही दिन अगली मॉर्निंग जाके कर देते हैं उस horse को जॉन बायरो के वाइन यार्ड में ही वापस से बांध देते हैं बार्न में। अब वहां पर निकलते वक्त कुत्ते कुछ उनको फॉलो करने लग जाते हैं। तो अब कुत्ते अगर भौंकते तो सब लोग जान जाते कि ये दोनों आए थे। तो फिर हमारा मुराद कहता है कि डरो मत, मेरे पास कुत्तों को भी हैंडल करने का तरीका है, इसको जू में काम करना चाहिए। और करता क्या है, कुछ तरीके से वो मैनेज करता है, फिर वो कुत्ते नहीं भौंकते हैं। My cousin Murad put his arms around the horse, pressed his nose into his horse nose, patted it and then he went away. उसका कजन उसको गुड बाय कहता है अपने horse को बांधने के बाद वहां पे। अब उसी afternoon John Byro came to our house in his surrey and showed my mother the horse that had been stolen return. वो आता है उसी सर्रे में, यानी कि उसी काट में बांध के घोड़ा टक बक टक बक करके आता है वापस और दिखाता है कि यही मेरा घोड़ा चोरी हुआ था और वो वापस आ गया है। और वो कहता है कि I do not know what to think, he said, this horse is stronger than ever, पहले से ज़्यादा काफ़ी मजबूत हो गया है, बेटर टेम्पर्ड, काफ़ी अच्छे दिमाग का हो गया है। Two, I thank God my uncle Khosrow was in the parlour, became irritated and shouted. अब उसके अंकल खोशरोव जो बौखलाए हुए अंकल हैं उसकी बातों पे कहते हैं फिर से गुस्सा कर कि क्वाइट मैन क्वाइट, शांत हो जाओ, horse था मिल गया ना वापस, अब उस पर कोई अटेंशन मत दो, कोई ध्यान मत दो, अब तुम भी ध्यान मत दो क्योंकि स्टोरी हो चुकी है खत्म। बट और इसमें से कुछ सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम एक साथ देख लेते हैं। जैसे कि क्वेश्चन नंबर टू, जब जॉन बायरो जो रहता है horse का ओनर, वो क्या कहता है कि a suspicious man would believe his eyes instead of his heart, कि यानी कि अगर कोई आदमी शक करेगा तो अपनी आंखों पे बिलीव करेगा ना कि अपने हार्ट पे। तो वो ऐसा क्यों कहता है, इस line का क्या मतलब है, इसका एक अच्छा खासा आंसर यहाँ पे लिखा हुआ है। फिर उसके बाद how did Aram justify the act of stealing the horse, जब अरम चोरी कर लेता है उसको जस्टिफाई कैसे करता है, अपने मन में क्या सोचता है कि चोरी तब कहलाएगी जब हम इसको पैसे के लिए किसी को बेच दें या फिर कुछ इसका पैसे के लिए यूज करें, हमने तो बस इसे राइड करने के लिए लिया है तो ये चोरी नहीं कहलाएगी। फिर अगला, What does the writer suggest by beginning the story, beginning the story, यानी कि स्टोरी जब वो शुरू करते हैं तो कुछ इस line से शुरू करते हैं कि one day back there in the good old days. तो ऐसा क्यों कहते हैं? इस टाइप के क्वेश्चन सब फ्रेम हो रहे हैं cbse में, boards exams में। एक ऐसा क्वेश्चन हो सकता है कि describe the incident which confirms that the narrator's uncle Khusro was indeed crazy, कि कौन सी घटना से ये बिल्कुल कंफर्म हो जाता है कि खुसरो अंकल बिल्कुल पागल थे। कब? अरे जब उनका बेटा आया होता है बार बार की शॉप पे बुलाता है कि मेरे घर में आग लग गई, तब भी वो कहते हैं कि पे नो अटेंशन टू इट। अब अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, why did the sight of Murad's horse both delightful and frightening for Aram? Aram के लिए डिलाइटफुल और फ्राइटनिंग दोनों क्यों था? डिलाइटफुल इसलिए क्योंकि उसे घोड़ा हमेशा से पसंद था, घोड़ा बचपन से, और फ्राइटनिंग क्योंकि वो डर रहा था, चिंता कर रहा था कि कहीं ये चोरी का तो घोड़ा नहीं है। और कुछ लंबे क्वेश्चंस में यानी कि लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस में आओगे तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, describe the ride of Aram and Murad when they went out for the first time. जब वो फर्स्ट टाइम जाते हैं तो क्या क्या होता है वो सीक्वेंस लिखना पड़ेगा कि जब उसका कजन मुराद जो कि बड़ा होता है वो अब उस पर राइड करता है तो सही से होता है, बट जब उस पर अरम चढ़ता है तो घोड़ा काफी आतंक मचा देता है। और बाकी सारे क्वेश्चंस और एमसीक्यूज भी डिस्क्रिप्शन में दिए हुए PDF में मिल जाएगा। और प्लीज ये वीडियो सब में फैला देना, नोटिफिकेशन छेड़ देना, और फिर क्या पे जाना, जा पढ़ ले।